मौत हुई हो, जवान बेटे की मौत हुई हो और उस बेटे की डेड बॉडी जो आपको बता दें कि अस्पताल में पड़ी हो और पीड़ित परिवार दर दर की ठोकरें खा रहा है इंसाफ के लिए। के अंदर एक बहुत ही बहुचर्चित यात्रा चल रही है, दलित समुदाय की तरफ से कार्तिक भील को न्याय दो यात्रा चल रही है। वहीं राजस्थान के अंदर ही इस वक्त कांग्रेस की पार्टी की तरफ से भारत जोड़ो यात्रा चल रही है। राजस्थान में राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं। राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है, लेकिन दलितों को इंसाफ के लिए जयपुर 500 किलोमीटर पैदल चलना पड़ रहा है और वो भी अपने इंसाफ के लिए इंसाफ यात्रा की जा रही है। दरअसल आपको बता दें कि इस घटनाक्रम के सामने आने के बाद कार्तिक भील का 1 दिसंबर को निधन हुआ था। आज 9 दिन बीत चुके हैं, अभी तक उनका जो शव है वो गुजरात की मेहसाणा की एक मोर्चरी के अंदर रखवाया हुआ है। आप सोच नौ नौ दिनों तक अभी तक डेड बॉडी का अंतिम संस्कार नहीं होना भी एक बहुत बड़ी बात है। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि इस मामले में यानी कार्तिक भील मामले में लगातार पुलिस प्रशासन के दबाव बढ़ाने की वजह से पीड़ित परिवार ने सिरोही के जिला कलेक्ट्रेट के बाहर जो धरना दे रहे थे वहां से वो कल शाम को उठ गए थे और उसके बाद वो जयपुर ही पैदल न्याय के लिए निकल गए। अब उनके पीछे पीछे प्रशासन चल रहा है, उनसे समझाइश की कोशिश की जा रही है। देखना कि कार्तिक भील को न्याय किस तरीके से सरकार देती है या नहीं देती, या पीड़ित परिवार को 500 किलोमीटर तक पैदल चलना ही पड़ेगा। दरअसल आपको बता दें कि राजस्थान की में कांग्रेस की सरकार की जगह अगर बीजेपी की सरकार होती तो अब तक ना जाने कितने लोग हो हल्ला हो करते हैं। कांग्रेस की जब सरकार नहीं होती है तब दलित समुदाय के एक्टिविस्ट जो अपने आप को कहते हैं वो फ्री बैठे रहते हैं और जैसे ही कांग्रेस की सरकार आती है उनकी चुप्पी वो ताले अपने मुंह पर लगा लेते हैं। कार्तिक भील को इंसाफ दिलाने की कोशिश कुछ लोग कर रहे हैं, लेकिन फिर भी एक जिस तरीके की आवाज उठनी चाहिए थी वैसी आपको बता दें कि नहीं देखने को मिली। दो विधायक जो कि सरकार के सहयोग में बीटीपी से, दोनों ही बीटीपी के विधायक थे, राजकुमार रोत और उनके सहयोग विधायक, लेकिन उसके बावजूद भी अभी तक उन्हें अपने एक पीड़ित परिवार भील परिवार को इंसाफ दिलाने में जो है आपको बता दें कि समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। फिर भी वो आपको बता दें कि न्याय नहीं दिला पा, दिला पा रहे हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि बहुत सारे नेता भी आपको बता दें कि आदिवासी समुदाय से आते हैं, लेकिन उन्होंने भी कार्तिक भील के परिवार की खैर खबर नहीं ली है। कुल मिलाकर देखने की बात साफ है कि कार्तिक भील को इंसाफ मिलेगा तो मिलेगा कैसे और मिलेगा तो कब मिलेगा। 10 दिन से आपको बता दें कि उनकी डेड बॉडी जो है एक तरीके से इंतजार कर रही है। और एक आप सोच सकते हैं कि जिसके परिवार का बेटा खोया हो और वो सड़कों पर दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, अभी तक उन्होंने अपने परिवार को, अभी तक उन्होंने डेड बॉडी को भी दाह संस्कार नहीं किया है। और एक डेड बॉडी जहां आपको बता दें कि अस्पताल में पड़ी हुई है और उसका बीवी, उसके बच्चे, उसके माता पिता सड़कों पर इंसाफ की मांग करते दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। आप सोच सकते हैं और सोच कर देखिए कि इससे बुरा इस देश के लिए क्या हो सकता है। क्या ऐसा हो सकता है कि देश के अंदर एक पीड़ित परिवार जिसके बेटे की मौत हुई हो, जवान बेटे की मौत हुई हो और उस बेटे की डेड बॉडी जो आपको बता दें कि अस्पताल में पड़ी हो और पीड़ित परिवार दर दर की ठोकरें खा रहा है इंसाफ के लिए। अभी तक आपको बता दें कि इंसाफ की उम्मीद के साथ आप सोच सकते हैं छोटे छोटे बच्चे, उनके बुजुर्ग पिता, उनकी माँ भी है, उन तमाम लोग इंतजार कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ कि उनके पिता को, उन किसी के बेटे को, किसी के पति को, किसी के भाई को न्याय मिले, कार्तिक भील को इंसाफ मिले। मिलेंगे इस वीडियो में अपडेटों के साथ, तब तक आपसे लेते हुए लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।